आज हम बनाएंगे पोहा चीवडा रेसिपी जिसमें कोकोनट होगा और मैं पीनट ओल का यूज कर रहे हूँ जैसे यह चीवडा बहुत ही टेस्टी बनेगा गुजराती लोग ढोक ले और खीचू बहुत सारी चीज़ों में पीनट ओल का यूज करते हैं वैसे इस पोहे में पीनट ओल का यूज करने से यह बहुत ही ज्यादा टेस्टी बनेगे यहां पर हम लेंगे नाइलोन पोहें जो पोहा बनाने के लिए यूज होते हैं और हमें चाहिए रेट चिरी पाउडर नमक और स्पैशली पीनट ओईल अभी हम एक कड़ाई लेंगे कड़ाई को हम हलका सा गरम होने देंगे और उसके बाद हम तूरंधी पोहें डाल देंगे यहां पे पोहे को हम पहले क्रिस्पी होने के लिए छोड़ देंगे मैंने जो पहली पोहे की रेसिपी शेयर की थी उसमें मैंने तड़का लगा कि उसके बाद पोहे को कुप किया था यहां पर हम वैसे नहीं करें हम पहले पोहे को क्रिस्पी करेंगे उसका बाद हम तड़का लगाएंगे और मसाले डालेंगे यहां पर पोहे को हम 8-10 मिनिट के लिए तीमियाश पर पकाएंगे सो यह 8-10 मिट के बाद हमारे पोही क्रिस्पी हो चुक है आप देख सकते हो सो अभी हम उसमें ओयल डालेंगे यहापे मैं 5 टेबल स्पून पीनट ओयल डाल रही हूँ मैंने जो पहली रेसिपी शेयर की थी उसमें मैंने रेगिलर ओयल यूश किया था यहापे मैं पीनट ओयल डाल रही हूँ जिससे टेस्स बहुत ही अच्छा आएगा यहापे में एक टेबल स्पून रेड चिली पावडर डाल रही हूँ और हम डालेंगे नमक स्वादनुसार आप चाहे तो हल्दी पावडर भी इसमें डाल सकते हो सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम अमारी आज दीमी ही रखेंगे और हमारे पोहें यहापे क्रिस्पी हो चुके हम सिर्फ को सिर्फ हमें स्पाइसिस को ही अच्छे से मिक्स करना है ऐसे दो स्पेचला लेकि उसको अच्छे से मिक्स कर देजिए अभी मैं इसमें एक और टेबल स्पुन और डाल रहे हूँ क्योंकि मैं तो मुझे थोड़ा कम लग रहा था तो बस हमारे पोहे रेडी हैं अभी हम तड़का लगाएंगे उसके लिए हमें चाहिए डाल्या यानि कि जो रोस्टेट चना डालाती है वो उसके बाद हमें चाहिए ड्राय कोकुनट जो मैंने लेंधवाईस कट किया हुआ है उसके बाद हमें चाहिए करी पते एक ग्रीन च तड़का उसके लिए पैन ले लीजिए और हम उसमें डालेंगे पीनट ओईल करीबं तीन टेबल स्पून जैसे यह अलका सा गरम होता है हम उसमें डालेंगे करी पते और उसके बाद हम डाल देंगे रोस्टेट चना दल यानि की डालिया उसको हम सिर्फ एक बार स्टोर करेंगे और उसके बाद हम तूरंद उसमें डाल देंगे कोकोनट चना दल को ज्यादा देर तक cook नहीं करना है सिर्फ उसको स्टॉर करके हम coconut डाल देंगे और green cherries डाल देंगे और coconut को हम light brown होने तक cook करेंगे अब देख सकतो यो coconut हलका ब्राउन होने लगा है अभी यह अभी हो चुका है अभी हम इस तड़के को पोहे में डाल देंगे अभी हम उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे अभी हम उसमें डालेंगे शुगर यहां पर मैं तीन टेबल स्पून शुगर डाल रही हूँ इसलिए शुगर अवश्य डालें सबी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेजिए मिक्स करने के बाद आप पोहे को एक बार टेस्ट कर लेजिए अगर आपको कुछ कम लग रहा है तो आप इसनमें डाल सकते हूँ यहां पर मैं फिर से तीन टेबल स्पून शुगर डाल रही हूँ इस मोहे का टेस्ट सुगर शेही ज्यादा अच्छा आएगा सबी चीज़ों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लीजे और उसके बाद अभी हम पापड को रोस्ट करके उसको ब्रेक करके इसमें डालेंगे इसमें अभी मैं तीन पापड को रोस्ट करके उसको ब्रेक करके डाल रही हूँ जैसे पहली रेसिपी में किया था वैसे ही करना है इसलिए यह पोहे और ज्यादा टेस्टी बनेंगे जो शुगर वाले नहीं खाते हैं वो मेरी पहली रेसिपी को जरूर देखें मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी सो यहां पे हमारा पोहा चिवडा बनके रेडी है जर झाले पोहा चिवडाट पार से यहां पूहां को जर्यादा है